आपका स्वागत है मैं वर्षा एंथनी आज आपको बताने चाहिए थाउजन कैलरी स्प्राउट डाइट लैंड यह डाइट लैंड होल डे के लिए है स्प्राउट के बेनिफिट तो आप सभी लोग जानते हैं क्योंकि हम सबके घर में स्प्राउट्स रोजाना नहीं तो जहां पे मैंने अंकुरित मूंग का इस्तेमाल किया है अंकुरित मूंग खाने से बॉड़ी को घरपूर मात्रा में फाइबर और प्रोटीन मिलता है स्प्राउटेट मूंग में काफी सारे वाइटामिन्स और पोशक्तत हैं जो आपको लंगे समय तब फुल रखता है और बॉड़ी को एनरजी देता है स्प्राउट में फाइबर की मात्रा काफी होने की वज़े से ये वेट लॉस में काफी फाइदेबल है स्प्राउट में कालरीज गव होने की वज़े से वेट लॉस के लिए ये एक बेटर आप्शन है हंडर्ट प्यां मूग में सर्फ 30 कालरीज होती है अब हम देखेंगे अंकुरिक मूग खाने से क्या फाइदे है अंकुरिक मूग आपके कोलिस्ट्रोल लेवल को कड्रोल में रखता है डाइबेटी स्पेशन भी इसे खा सकते हैं क्योंकि इसमें शुगर ना के बराबर है अंकुरिक मूग में फ्रास्परेस और कैल्शियम की मातरा काफी होने की वज़े से यह आपके बोन को स्ट्रॉंग करता है इससे आपकी इम्मिन सिस्टम भी बढ़ती है अंकुरिक मूग जल्दी से पॉड़ी में अब्सॉब हो चाते हैं इसलिए आपके डाइजर्सिव सिस्टम भी बैतर होनी यह सारी फाइदों की वज़े से अंकुरिक मूग बच्चों से लेके बुड़ों तब सभी लोग खा सकते हैं जिसमें मॉर्निंग में एट वेक अप एप्टी स्टमक आपको लेना है डिटॉक्स वाटर आप मेरे डिटॉक्स वाटर वीडियो में से कोई भी एक डिटॉक्स वाटर ले सकते हो अब हम बना देशारे स्प्राउट देल यहां पर मैंने मून को बॉइल किया है जनरली अगर आप रॉब मून लेते हो तो प्रॉब्लम यह हो सकती है कि उसमें बैक्टेरिया होने के चांसे से इसलिए अगर आप बॉइल करके लेते हो तो वो बेडर आप्शन है यहां पर मैंने ओनियन, कैरेंट और उगुम्बर का इस्तवाल किया है उसके साथ हरावनिया हम इस्तवाल कर रहे हैं यहां मैंने लानमीर चटनी का इस्तवाल किया हैं इसमें सिर्फ लानमीर चे, अद्रब, लसुर और नमक है लगबक मैंने एक वाटी यानिकी पचास ग्राम तक स्प्राउट उबले हुए लिए हैं जो हमारे बेक्वास के लिए सफिशल्ड है आप चाहे तो इसमें थोड़ा तम जादा आप आपके हिसाब से कर सकते हो तीरम इसमें मिक्स कर रहे हैं थोड़ा सा कैरे थोड़ा सा कुकुम्बर थोड़ा सा ओनियन थोड़ा सा हरा धनिया फिर इसमें मिलाद रहे हुँ लाल में चट्नी थोड़ा सा सॉल्ट और चाट मसार यह थोड़ा सा चाट मसार आप चाहे तो इसमें काले मेरी का पाउडर में डाल सकते हैं इसमें थोड़ा सा निमूर में स्कुईस करूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कीजिए दोस्तों अगर आप इसमें और टेस्ट एनांस करना चाते हो तो इसमें कुर्मूरा या मम्रा या एक वाइट या पनीर वो भी आप इसमें आड कर सकते हो आस पर यूर टेस्ट तो लीजे हमेरी स्प्राउट पे रेटी है जो एक्ट्रॉक्स वन पुट्टी कैलरी है मिड बॉर्निंग आपको लेना है कोई भी एक फ्रूट जैसे के ओरेंज आपल और कीवी या तो फिर आप लीजे वन ग्लास हो बटर मिल्क या तो आप ले सकते हो ग्रिंटी ग्रिंटी का वीडियो देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ग्रिंटी की लिंक जरूर देखिए अब हम लंच के लिए बनाने जा रहे हैं स्प्राउट बूंगी सबजे एक प्रेशर कुकर में आप कुकर गरम होने के बाद आप उसमें वन टीस्पून ओल डालिये फिर इसमें डालिये थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी राई उसमें थोड़ा सा डालिय अगर आप पसंद करते हो तो आप दालिये थोड़ा सा ओनियन और इसे थोड़ा सा बूल दीजे अब हमारा ओली कॉंटी दी कम है इसलिए ओनियन ब्राउन तो होगा नहीं फोड़ा सा कच्छा पन इसका कम हो जाए तो फिर आप उसमें डाल दीजे थोड़ा सा तो मैं तो इसमें आप थोड़े से सारे मसाले डाल दीजे थोड़ी फाउडर थोड़ी दनिया पाउंदर थोड़ी लाज मिर्च पाउडर स्वादा नुसार आप जैसे कम ठीखा जाएधा पसंद करते हो उसे साफ़ते salt, नमप, स्वादा लूसा, थोड़ सी जेरा पाउदर, फिर आप दालिए उसमें थोड़ा सा हरा धनिया, सारी चीजे अच्छे से लिक्ट करके, आप इसमें पानी आयर कीजिए, आप दाल जैसी पत्ली गारी सेटे पसंद करके होगे, इसमें साब से आप पानी आयर कीजिए मैंने इसकी कॉंडिडी लगबक 50 ग्राम्स मूग लिये है, ये 1 परसन के लिए इनफ है, फिर आप इसे लीड लगा के 2 से 3 सिटी होने लिजे, तो लिजे हमारी स्प्राउट मूम की सबजी रेडी है, मिड इफनिंग में आप ले सकते हो चाय के साथ दो क्रैकर्स या तूरस्क, और डिनर में आपको लेना है मसाला ओंस, और उसके साथ आप ले सकते हो मिक्स वेज राइता, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दीए, पूरी दीन में अगर आपको कभी भी भू अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, तो लाइक कीजे, शेर कीजे और सब्सक्राइब कीजे वाइबरन वर्शा दोस्तों, योगा और फिटनेस की लिए मेरा दूसरा चानल लुक गुड देखते रहे